नमस्ते, मैं सलिल गानू, एक सलाहकार रूमेटोलॉजिस्ट हूँ। रूमेटोलॉजी पर आधारित इस यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। पिछले भाग में हमने रूमेटॉइड आर्थराइटिस यानी आरए के परिचय और लक्षणों के बारे में जाना था। आज हम आरए के निदान और उपचारों के बारे में जानेंगे। दोस्तों, रूमेटॉइड आर्थराइटिस का निदान मुख्य रूप से क्लिनिकल होता है, अर्थात रोगी की हिस्ट्री और एग्जामिनेशन द्वारा किया जाता है। हालांकि इसमें अन्य लक्षण भी हो सकते हैं, जोड़ों में दर्द होना ये इसका मुख्य लक्षण है। इसका निदान एक विशिष्ट पैटर्न के जॉइंट इन्वॉल्वमेंट से किया जाता है। यदि रोगों के टिपिकल पैटर्न का विवरण इन्फ्लेमेटरी, सिमेट्रिकल और डिफॉर्मिंग है तो आरए का निदान निश्चित रूप से किया जा सकता है। यदि जॉइंट इन्वॉल्वमेंट का पैटर्न टिपिकल नहीं है तो सपोर्टिव टेस्ट की मदद ली जानी चाहिए। इनमें एंटीबॉडी टेस्ट जैसे रूमेटॉइड आर्थराइटिस और एंटी सीसीपी ये महत्वपूर्ण ब्लड टेस्ट है। एंटी सीसीपी एक स्पेसिफिक ब्लड टेस्ट है और रूमेटॉइड फैक्टर ये कम स्पेसिफिक ब्लड टेस्ट है। ये दोनों टेस्ट सपोर्टिव है लेकिन डायग्नोस्टिक नहीं है। इसका मतलब ये है कि अगर किसी मरीज़ का ये टेस्ट नेगेटिव आता है तो भी उसे रूमेटॉइड आर्थराइटिस हो सकता है। यह बात एंटी सीसीपी के लिए भी लागू है। आरए के 100 में से 30 से 40 मरीज़ों में एंटी सीसीपी निगेटिव हो सकता है और लगभग 20 से 30 प्रतिशत मरीज़ों में रूमेटॉइड फैक्टर निगेटिव हो सकता है। इसलिए ये टेस्ट निगेटिव होने से बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है और उपचार आमतौर पर वही रहता है। इन परीक्षणों का प्रेडिक्टिव महत्व भी है। यदि ये पूरी तरह से पॉजिटिव है तो जोड़ों के बाहर के बाकी अंगों को नुकसान होने की संभावना हो सकती है। इनमें आंखों का प्रभावित होना, फेफड़ों का प्रभावित होना और वैस्कुलाइटिस ये कॉमन मैनिफेस्टेशंस है। एक बार निदान हो जाने के बाद सबसे पहली चीज़ ये होती है कि रोगी को कौन-कौन से जॉइंट्स में तकलीफ़ है ये जानना, ये तकलीफ़ कितनी सीवियर है और मरीज़ की कौन सी गतिविधियों पर असर होता है ये भी जानना। बीमारियों का एक्सटेंट देखते समय हमें ये देखना ज़रूरी है कि क्या बीमारी जोड़ों के बाहर के अन्य अंगों में भी है। इसमें आपके डॉक्टर आपके शरीर में कितने जोड़ों में सूजन है और कितने जोड़ों में दर्द है ये जांचेंगे, उनके संख्या निर्धारित करेंगे और आपका रोग कितना एक्टिव है ये जानेंगे। जोड़ों में बार-बार होने वाली सूजन से होने वाले नुकसान को देखने के लिए हमें जोड़ों का एक्सरे लेने की आवश्यकता होती है।
और एक बात यह भी है कि अपने मरीज़ में आरए की कोमॉर्बिडिटीज़ या कॉम्प्लिकेशंस तो नहीं है, ये देखना भी ज़रूरी है। इस तरह से एक बार जब हमें रोगों की बीमारी की पूरी तस्वीर मिल जाती है तो हमें उसमें सीवियरिटी, एक्सटेंट, एक्टिविटी, कोमॉर्बिडिटीज़ और कॉम्प्लिकेशंस पता चलते हैं। इससे हम सोच सकते हैं कि रोगी को क्या उपचार देना चाहिए और कितनी एग्रेसिवली देना चाहिए। उपचार का मुख्य लक्ष्य रोग की एक्टिविटी को नियंत्रण में लाना और रोगी के दर्द को कम करना होता है। इससे बड़ी अच्छी दवाई उपलब्ध है। खासकर पिछले कुछ वर्षों में नई दवाएं भी उपलब्ध हुई है। इलाज के शुरुआती चरण में हमें रोगों के रोग को नियंत्रण में लाके उसको तेज़ी से कम करना होता है, इसलिए स्टीरॉयड ये एक महत्वपूर्ण औषधि है। यदि उचित मात्रा में और स्पेशलिस्ट रूमेटोलॉजिस्ट के सुपरविजन में इसे दिया जाए तो ये एक बहुत प्रभावी दवा है। स्टीरॉयड का उपयोग अक्सर ब्रिज थेरेपी के रूप में किया जाता है। इसका मतलब ये है कि हमारी बीमारी की बाकी दवाइयाँ जो धीरे धीरे काम करती है उसका प्रॉपर इफ़ेक्ट आने तक हमें स्टीरॉयड का इस्तेमाल करना पड़ता है। जैसे ही आपकी बाकी दवाइयाँ जैसे disease modifying anti rheumatic drugs काम करना शुरू कर दे, स्टीरॉयड की खुराक कम की जाती है। यदि जोड़ों में बीमारी सीवियर है और अन्य दवाओं से राहत नहीं मिल रही है तो स्टीरॉयड का उपयोग जोड़ों के अंदर इंजेक्शन द्वारा भी हो सकता है। स्टीरॉयड के अलावा साधारण दर्द निवारक दवाइयों का उपयोग किया जा सकता है, लेकिन आमतौर पे इसका उपयोग बहुत कॉमन नहीं है। स्टीरॉयड के बारे में लोगों के मन में कई गलत धारणाएं हैं, इसलिए यदि आपको कोई संदेह है तो स्टेरॉयड का उपयोग स्वयं बंद करने से बेहतर है कि आप अपने डॉक्टर से उनके बारे में चर्चा करें। इस बीमारी के लिए मुख्य दवाइयों में कन्वेंशनल सिंथेटिक डीमार्ड्स यानी सी एस डीमार्ड्स होते हैं, जिनमें मुख्य दवाएं मिथोट्रिक्सेट, सल्फासालाजिन, हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन, लेफ्लुनोमाइड होती है। कई रूमेटोलॉजिस्ट उपचार की फर्स्ट लाइन के रूप में मिथोट्रिक्सेट से शुरुआत करते हैं। रोगी की बीमारियों के प्रोग्नोसिस, एक्सटेंट और सीवियरिटी के आधार पर यह तय किया जाता है कि किस पेशेंट का इलाज एक एक साथ दो या तीन दवाइयों से शुरू करना है, किस मरीज़ को एक साथ मिथोट्रिक्सेट ही देना है। हमें ट्रीटमेंट रिस्पॉन्स के अनुसार डोज और ड्यूरेशन तय करना होता है। आरए एक क्रॉनिक बीमारी है। ये कोई डेंगू या मलेरिया जैसी बीमारी नहीं है जो इलाज के साथ हमेशा के लिए चली जाए, बल्कि इसे बीपी या शुगर जैसा माना जा सकता है जो दवाइयाँ या गोलियों से काबू में आ सकती है। आप जितने लंबे समय तक दवाई लेंगे उतना ही आरए का नियंत्रण बेहतर हो जाएगा और जीवन की गुणवत्ता में सुधार हो जाएगा। दवाई बंद करने के बाद अधिकांश रोगियों में जोड़ों का दर्द फिर से शुरू होने की संभावना होती है।
इसलिए सभी डॉक्टरों द्वारा दीर्घकाल उपचार की सिफारिश की जाती है। इन सभी दवाइयों के अलावा कुछ और दवाइयाँ सेकंड लाइन एजेंट्स के रूप में आई है। इनमें टोफासिटिनिब और बायोलॉजिक्स भी शामिल है, जैसे रिटुक्सिमैब, टीएनएफ अल्फा इनहिबिटर्स, ये सारी चीज़ें आती है। इनमें से प्रत्येक दवाई के अपने फ़ायदे और कुछ दुष्प्रभाव भी है, इसलिए प्रत्येक रोगी का उपचार इंडिविजुअलाइज होना चाहिए। यह देखना भी आवश्यक है कि अपने रोगी का शरीर दिए हुए दवाइयों को सहन कर पा रहा है या नहीं। हर दवाई का साइड इफ़ेक्ट प्रोफाइल और हर रोगी की उपचार के प्रति रिस्पॉन्स भिन्न भिन्न होते हैं। हालांकि यह एक इन्फ्लेमेटरी डिफॉर्मिंग टाइप का गठिया है, लेकिन इसका इलाज अच्छे से किया जा सकता है। अगर समय रहते इसका इलाज किया जाए तो डैमेज होने की संभावना बहुत घट जाती है। इसलिए जितना जल्दी इलाज उतनी जीवन की गुणवत्ता अच्छी होती है, ये सूत्र याद रखें। तो मैं आशा करता हूँ कि आज के इस वीडियो से आपकी आरए के बारे में जानकारी और बढ़ी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।